दोस्तों, आजकल एक्सेल सीखना बहुत ही आसान हो गया है। एक्सेल में कोई भी कैसा भी काम करना हो, सीख करके बड़े आसानी से कर सकते हैं। और कई काम तो ऐसे भी होते हैं जिसे एक्सेल में एआई की मदद से किया जाता है। लेकिन दोस्तों, एक्सेल में कुछ काम ऐसे भी होते हैं जिसे एक्सेल सीख करके नहीं कर सकते। उसे करने के लिए एक्सेल के कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में पता होना चाहिए। तो दोस्तों, ऐसे ही आज मैं आपको पांच ऐसे एक्सेल की ट्रिक्स बताने वाला हूं जो एक्सेल में सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। अगर आप भी एक्सेल पे डेली काम करते हैं और एक्सेल में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आज का ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ट्रिक नंबर वन है डाटा वैलिडेशन है। दोस्तों, यहाँ पे कुछ नाम दिए हुए हैं जिसमें यहाँ पे मेल भी है और फीमेल भी है, और कुछ फीमेल ऐसे भी है जिनकी शादी हो गई है। तो हमें यहाँ पर जितने भी मेल है सबके आगे लगाना है मिस्टर, और जितने भी फीमेल है जिनकी शादी नहीं हुई है उनके नाम के आगे लगाना है मिस, और जिनकी शादी हो गई है उनके नाम के आगे लगाना है मिसेस। तो यहाँ पे तो मैंने कुछ ही नाम लिए हुए हैं। अगर मान लीजिए आपको बहुत सारे नाम की लिस्ट मिलती है और सभी नाम के आगे आपको मिस्टर, मिस और मिसेस लगाना होगा तो आपको यहाँ पे बार बार टाइप करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा कि आपको बार बार टाइप करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको एक ही बार टाइप करना है मिस्टर, मिस और मिसेस, और जिस नाम के आगे जो भी आपको चाहिए आप वहाँ पे लगा सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे मैंने पहले से यूज किया हुआ है, आप यहाँ पे सकते हैं कि यहाँ पे एक एरो का बटन दिया हुआ है और इसमें मिस्टर, मिस और मिसेस दिया हुआ है। बस जो भी मुझे यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा सिर्फ मैं उस पर क्लिक कर दूंगा। तो ऐसा हम कर सकते हैं सिर्फ डाटा वैलिडेशन से। तो इस ट्रिक का यूज कैसे करते हैं चलिए मैं आपको बताता हूँ। आपको सबसे पहले जहाँ पे भी आपको डाटा इंसर्ट कराना होगा, जहाँ पे आपको ऐड करना होगा, आपको उन सभी सेल को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे सभी को सिलेक्ट कर लिया और इसके बाद आपको जाना है डाटा टैब के अंदर। इसमें आपको यहाँ पे मिलेगा एक डाटा वैलिडेशन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके अंदर आपको मिलेगा डाटा वैलिडेशन, इस पर भी आपको क्लिक कर देना है। आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा डाटा वैलिडेशन का। इसमें नीचे यहाँ पे दिया हुआ है अलाउ का ऑप्शन, यहाँ पे एनी वैल्यू की जगह पर आपको लेना है लिस्ट, और नीचे यहाँ पे जो सोर्स दिया हुआ है इसमें आपको वो नाम टाइप कर देना है जो आपको यहाँ पर लिस्ट में दिखाना है। जैसे यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने मिस्टर, इसके बाद मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ मिस, और फिर दोबारा से यहाँ पे लास्ट में लगा देता हूँ मैं मिसेस। इतना करने के बाद सिर्फ यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। और अब आप यहाँ पे जहाँ पे भी आपको इंसर्ट करना होगा, जैसे कि यहाँ पे जो रमेश नाम है ये मेल है, तो मैं यहाँ पे इस पे क्लिक करके और यहाँ से मैं सेलेक्ट कर देता हूँ मिस्टर। तो यहाँ पे मिस्टर आ गया। जैसे कि यहाँ पे ये पूजा है, ये फीमेल है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करके और यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ मैं मिस। इसी तरीके से और भी जितने भी यहाँ पे नाम दिए हुए हैं आपको सिर्फ नाम को देखना है। तो मुझे इनका टाइटल देना है मिसेस, तो मैं यहाँ पे क्लिक करके और यहाँ से एरो बटन पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लेता हूँ Mrs. Trick number two, clipboard tricks है। दोस्तों एक्सेल के अंदर यहाँ पे कुछ अलग अलग डाटा टाइप किया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे कुछ मंथ के नाम दिए हुए हैं, ये जनवरी से लेकर दिसंबर तक है और इसमें यहाँ पे दिया हुआ है टोटल सेल्स है। इसके बाद यहाँ पे दूसरे डाटा में यहाँ पे भी कुछ मंथ के नाम दिए हुए हैं जनवरी से लेकर के दिसंबर तक है, और इसमें भी तो कुछ अलग से सेल्स दिए हुए हैं, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है टोटल सेल्स टू, ये अलग सेल्स है और ये अलग सेल्स है। तो यहाँ पे दोनों डाटा अलग अलग है, लेकिन हमें यहाँ पे इन दोनों डाटा को आपस में मर्ज करना है। तो मर्ज करने के लिए ज़्यादातर लोग यहाँ पे कॉपी पेस्ट का यूज करते हैं, जिसमें कि काफ़ी टाइम लगता है। तो मैं आपको एक शॉर्टकट तरीका बताता हूँ जिससे कि आप मल्टीपल डाटा को आपस में कहीं भी और कैसे भी आप मर्ज कर सकते हैं। तो मर्ज करने के लिए चलिए मैं आपको दिखाता हूँ हमें करना क्या है। जो भी यहाँ पे हेडिंग मैं इसे यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी और यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट और इसमें यहाँ टोटल सेल्स की जगह पे यहाँ पे कर देता हूँ सेल्स। देखिए मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे जो पहला डाटा दिया हुआ है इसमें जो मंथ के नाम दिए हुए हैं, तो मुझे यहाँ पे पहले डाटा में से जनवरी से लेकर के और ये जो जून का डाटा है मुझे यहाँ पे दिखाना है, ठीक है, इस वाले सेल्स के अंदर। और ये जो दूसरा डाटा दिया हुआ है इसमें यहाँ पे हमें जुलाई से लेकर के दिसंबर तक का जो भी डाटा है वो हमें यहाँ पे नीचे दिखाना है जून के बाद। तो ऐसा करने के लिए हमें यहाँ पे बार बार कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा। तो मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ जिसका यूज करके आप किसी भी डाटा को कहीं से भी कैसे भी मर्ज कर सकते हैं जैसे आप चाहते हैं वैसे। तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे होम टैब पे क्लिक करना है और देखिए यहाँ पे जो क्लिपबोर्ड ग्रुप दिया हुआ है इसमें आपको यहाँ पे एक एरो बटन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे ओपन हो गया है क्लिपबोर्ड का पैनल। अब आपको कुछ नहीं करना होता है, जो भी आपको डाटा है आपको आपस में मर्ज करना होगा, चाहे आपका डाटा कहीं से कहीं तक का हो। तो मुझे यहाँ से लेना है जनवरी से लेकर के जून तक का, इसे मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया और कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया। तो कॉपी करने के बाद आप यहाँ पे सकते हैं कि वो जो डाटा है वो यहाँ पे लिस्ट में आ चुका है, ठीक है। इसके बाद हमें यहाँ पे बार बार कॉपी करके पेस्ट नहीं करना है। अब मैं यहाँ पे जो दूसरा डाटा मुझे चाहिए दूसरे यहाँ से जुलाई से लेकर के दिसंबर तक का, इसे मैंने सेलेक्ट करके कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया। तो कॉपी करने के बाद आप यहाँ पे सकते हैं कि इस वाले लिस्ट के अंदर यहाँ पे जो क्लिपबोर्ड ग्रुप है इसमें वो डाटा यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे कुछ नहीं करना है, जहाँ पे भी डाटा चाहिए वहाँ पे क्लिक करके, और जैसे यहाँ पे जनवरी से चाहिए मुझे यहाँ पे जून तक का, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, वो डाटा यहाँ पे अपने आप पेस्ट होकर के आ गया। इसके बाद मुझे जुलाई से लेकर के दिसंबर तक का डाटा चाहिए, तो ये जो क्लिपबोर्ड पैनल है इसके अंदर मैंने ऑलरेडी कॉपी किया हुआ है, बस यहाँ पे सेल्स पे क्लिक करके और यहाँ पे डाटा पे मैं क्लिक कर देता हूँ। बड़े आसानी से यहाँ पे डाटा कॉपी होकर के यहाँ पे आ गया। अब ऐसे दोस्तों आपको कैसे भी डाटा कहीं भी दिखाना होगा, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर जनवरी से लेकर के दिसंबर तक का डाटा है, ठीक है। तो हमें यहाँ पे कुछ मंथ के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे डाटा अलग से दिखाना है, तो मैं यहाँ पे हेडिंग सेलेक्ट करके कंट्रोल सी से कॉपी करके यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ, तो ये हमारा हेडिंग हो गया। और मान लीजिए कि यहाँ पे मुझे कुछ ही मंथ का डाटा यहाँ पे अलग से दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बार बार कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट नहीं करूँगा, ठीक है। मुझे यहाँ पे जनवरी का डाटा चाहिए, मैंने कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया। फिर मुझे यहाँ पे अप्रैल का चाहिए, मैंने यहाँ पे कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया। मुझे यहाँ पे जुलाई का चाहिए, कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया। और इसके बाद मुझे अक्टूबर दिसंबर का चाहिए, तो कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया और इसे भी यहाँ पे मैंने कॉपी कर लिया। अब जहाँ भी ये डाटा मुझे चाहिए तो मुझे कुछ नहीं करना है, बस वहाँ पे क्लिक करके सिर्फ वहाँ पे लाने के लिए हमें पेस्ट ऑल पे क्लिक कर देना है। लेकिन यहाँ पे जो मैंने पहले से कॉपी किया हुआ है इसे मैं कर देता हूँ यहाँ से रिमूव, ठीक है। यहाँ से देखिए मैं डिलीट कर दिया, यहाँ से जो मैंने पहले से कॉपी किया हुआ है ये देखिए। अब यहाँ पे जो हमारा मंथ का डाटा है वो सभी आ चुका है, बस यहाँ पे लाने के लिए मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, पेस्ट ऑल। तो आप यहाँ पे सकते हैं कि मैंने यहाँ से जिस जिस मंथ का डाटा कॉपी किया था वो सभी मंथ का डाटा यहाँ पे एक बार में पेस्ट हो गया। Trick number three, number hide trick से। दोस्तों एक्सेल के अंदर जब आप कोई ऐसा काम करते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर कुछ नाम टाइप किया हुआ है और इन सब का यहाँ पे आधार नंबर टाइप किया हुआ है। आधार नंबर हमारा ट्वेल्व डिजिट का होता है, तो कभी भी एक्सेल के अंदर किसी भी सेल के अंदर जब आप टेन डिजिट से ज़्यादा नंबर टाइप करते हैं, नाइन डिजिट से ज़्यादा नंबर टाइप करते हैं, जैसे कि टेन, इलेवन, ट्वेल्व, तो आपके सामने कुछ इस तरीके से शो होता है। जैसे कि यहाँ पे एक नंबर के बाद पॉइंट दिया हुआ है, कुछ नंबर है, इसके बाद फिर अल्फ़ाबेट है, फिर प्लस, फिर यहाँ पे इलेवन। और यहाँ पे आप जितने भी आधार कार्ड आप देख रहे हैं सभी का यही हाल है, किसी में भी यहाँ पे नंबर शो नहीं कर रहा है। तो दोस्तों अगर आपके साथ कुछ ऐसी प्रॉब्लम आती है तो आप इसका सोल्यूशन कैसे करेंगे, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे जो सेल दिया हुआ है, मैं इसमें यहाँ पे कुछ नंबर टाइप कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे फोर डिजिट हुआ है, मैं यहाँ पे आठ हो गया, यहाँ पे दस और ये बारह, ठीक है, मैंने कुछ इस तरह से टाइप कर दिया। तो यहाँ पे वही सेम प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसका सोल्यूशन करने के लिए आपको करना क्या है, जहाँ तक आपको नंबर इंटर करना है वो सभी आप सेलेक्ट कर लीजिए। Keyboard से कंट्रोल वन की प्रेस करिए। वन की कौन सा प्रेस करना आपको, जो फंक्शन की के नीचे नंबर दिया हुआ है वो वन आपको प्रेस करना है और इसमें आपको यहाँ पे नंबर पर क्लिक करना है। और देखिए यहाँ पे दिया हुआ है डेसिमल प्लेसेस है, तो यहाँ पे जो टू दिया हुआ है आपको यहाँ से कर देना है इसे जीरो। और जब यहाँ पे आप यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे तो इसके बाद जो भी आपने यहाँ पे सेल सेलेक्ट किया था, मैं यहाँ पे बॉर्डर लगा देता हूँ। यहाँ चला गया मैं होम के अंदर और यहाँ से कर दिया मैंने ऑल बॉर्डर, ठीक है। तो अब आप इसके अंदर कोई भी नंबर टाइप करेंगे तो यहाँ पर आप प्लस वन नहीं आएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे देखिए दिखा देता हूँ, ये मैं इतना सा नंबर टाइप कर दिया, इंटर किया, ठीक है। ऐसे ही मैं यहाँ पे और भी नंबर टाइप करता हूँ, इंटर कर दिया, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे इन सभी सेल के अंदर कितने भी नंबर आप यहाँ पे टाइप करेंगे तो कोई भी दिक्कत आपके साथ नहीं आएगी। दोस्तों इस टाइप का नंबर इंटर करने का और भी कई तरह तरीके होते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे मैं नीचे चला गया और यहाँ पे नंबर टाइप करने से पहले Keyboard से कंट्रोल वन की प्रेस करना है तो आपके सामने ओपन होगा यहाँ पे फॉर्मेट सेल्स का पैनल और इसमें आपको यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद सिर्फ आप यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे और इसके अंदर आप जितना चाहे नंबर यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो याद रखना जितने सेल में आपको नंबर चाहिए वो सभी सेल आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। ऐसे दोस्तों एक ट्रिक मैं आपको और बताता हूँ नंबर इंसर्ट कराने का। अगर आपको कोई मल्टीपल इंटर नंबर इंटर कराना होगा किसी भी सेल के अंदर तो आप करेंगे क्या, यहाँ पे जो ये फार्मूला बार दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है, तो आपको कुछ नहीं करना है, पहले आपको नंबर टाइप कर लेना है, ठीक है। मैंने यहाँ पे कुछ नंबर टाइप कर लिया और इंटर कर दिया। इसके बाद आपको यहाँ पे जाना है, देखिए यहाँ पे आपको सभी नंबर दिखा देंगे। नंबर के आगे आपको लगा देना है अपर इन्वर्टेड कॉमा, ठीक है। अपर कॉमा लगाएंगे, अपर कॉमा लगाने के बाद जब आप इंटर करेंगे तो आप यहाँ पे सकते हैं कि सभी नंबर यहाँ पे शो हो गए। दोस्तों एक ट्रिक और है आधार नंबर इंसर्ट कराने का। जैसे कि आपने देखा होगा कि आधार नंबर में चार अंक के बाद डैश लगा होता है, कुछ इस तरीके से नंबर इंसर्ट होता है, ठीक है। तो अगर आपको इस तरीके से नंबर इंसर्ट करना होगा तो आप यहाँ पर किसी भी नंबर के आगे आपको बार बार डैश लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको इस टाइप का नंबर इंसर्ट करना होगा तो आपको सभी सेल को सेलेक्ट कर लेना है, Keyboard से प्रेस करना है कंट्रोल वन और इसमें आपको यहाँ पे जाना है कस्टम के अंदर। कस्टम के अंदर यहाँ टाइप वाले बॉक्स में जो जनरल लिखा हुआ है इसे आपको हटा देना है। टाइप करना आपको double zero double zero dash double zero double zero Dash double zero double zero, ठीक है। इस तरीके से हमने यहाँ पे नंबर दिखा दिया और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दिया। तो अब आप यहाँ पर, अब आप ट्वेल्व डिजिट का कोई भी नंबर आप टाइप करेंगे तो आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। बस यहाँ पे इंटर करेंगे तो हर चार नंबर के बाद यहाँ पे डैश लग जाएगा। ट्रिक नंबर फोर है ऑटो नंबर अपडेट है। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सीएल नंबर के अकॉर्डिंग यहाँ पे डाटा एंट्री किया हुआ है। तो अगर मैं यहाँ पे इस डाटा के बीच में से किसी भी एक रो को डिलीट कर देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे मैंने पाँचवें नंबर पे क्लिक किया, Keyboard से कंट्रोल माइनस की किया और यहाँ पर रो डिलीट करने का ऑप्शन आ गया है। मैं यहाँ से कर देता हूँ इंटायर रो और यहाँ से कर देता हूँ मैं ओके। तो आप यहाँ पे सकते हैं कि सीएल नंबर जो हमारा यहाँ पे दिया हुआ है, ये नंबर हमारा ख़राब हो गया। फोर के बाद यहाँ पे सीधा आ रहा है सिक्स। तो जो हमारा फाइव नंबर का डाटा था वो यहाँ पे चला गया है, लेकिन हम चाहते हैं कि यहाँ पे जो सीएल नंबर ये ऑटो अपडेट हो जाए, सीएल नंबर हमारा बेकार ना हो। यहाँ पे एक नंबर से लेकर के अगर हम बीच में कोई भी एक नंबर डिलीट करते हैं तो हमारा सीएल नंबर बिल्कुल एकदम करेक्ट रहे। तो ऐसा कैसे होगा, चलिए मैं आपको ट्रिक बताता हूँ। तो यहाँ पे सीएल नंबर लाने के लिए आपको सिंपल तरीके से यहाँ पे टाइप नहीं करना है, एक तरीका है मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से नंबर आपको यहाँ पे इंसर्ट करना है। आपको यहाँ पे नंबर जहाँ से चाहिए वहाँ पे क्लिक करके इक्वल टू टाइप करना है, ठीक है। इक्वल टू टाइप करने के बाद आपको टाइप करना है row break start break close, comma लगा करके फिर से आपको टाइप करना है रो ब्रेक स्टार्ट। जो ऊपर का यहाँ पे जो सेल दिया हुआ है आपको इस पर क्लिक कर देना है और Keyboard से प्रेस करना है F4 सेल को फिक्स करने के लिए, ताकि जब हम ड्रैग करें तो हमारा सेल नंबर चेंज ना हो। ब्रेक क्लोज करके आपको Keyboard से शिफ्ट के साथ इंटर की प्रेस करना है। तो आप यहाँ पे सकते हैं कि एक नंबर आ गया। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, इसे आपको कर देना है ड्रैग जहाँ तक आपको नंबर चाहिए। तो देखिए यहाँ पे बीच का नंबर मैंने यहाँ पे एक रीड कर दिया था, तो यहाँ पे ये आ चुका है एक से लेकर के यहाँ पे नाइन तक है। तो अगर मैं यहाँ पे इसके बीच में से किसी भी एक रो को डिलीट करता हूँ, ठीक है, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे जो तीन नंबर पे ये जो रो दिया हुआ है, मैं इस पर क्लिक करके Keyboard से कंट्रोल माइनस की प्रेस करता हूँ और यहाँ से कर देता हूँ मैं इंटायर रो और यहाँ से कर दिया मैंने ओके। तो आप यहाँ पे सकते हैं कि जो हमारा सी एल नंबर ये ऑटो अपडेट हो गया। ट्रिक नंबर फाइव है फ्लैश फिल है। दोस्तों आपके सामने यहाँ पे कुछ एम्प्लॉय के नाम टाइप किए हुए हैं और बहुत सारे नाम यहाँ पे दिए हुए हैं। तो हमें यहाँ पे करना क्या है कि हर नाम के आगे हमें लगाना है मिस्टर। यहाँ पे इस जितने भी नाम दिए हुए हैं सभी मेल है। तो मिस्टर लगाने के लिए हम क्या करते हैं कि यहाँ पर F2 प्रेस करेंगे, एडिट करेंगे और यहाँ पे हम टाइप करेंगे मिस्टर, डॉट लगा करके स्पेस देंगे और इंटर करेंगे। तो इस तरीके से अगर यहाँ पे हम सभी नाम में टाइप करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। तो यहाँ पे मान लीजिए कुछ ही नाम दिए हुए हैं, अगर आपके पास हज़ार पाँच सौ एक लाख नाम दिया होगा तो टाइप करते करते तो पूरा दिन पूरा महीना निकल जाएगा। तो आपको ऐसा नहीं करना है। मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ फ्लैश फिल का। फ्लैश फिल एक जादू की तरह काम करता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए कि मुझे यहाँ पर मिस्टर ऐड करना है इस नाम के आगे, मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया और इसके बाद कौन से नाम के आगे, तो इस नाम के आगे, तो आपको ये नाम आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। जैसे यहाँ टाइप कर दिया मैंने सुरेश कुमार, ठीक है। सिर्फ मैंने यहाँ पे एक नाम पे ऐड किया है और ऐड करने के बाद उस नाम पे क्लिक करके और Keyboard से फ्लैश फिल का एक शॉर्टकट की होता है कंट्रोल ई। तो जैसे मैंने यहाँ पे कंट्रोल ई की प्रेस किया तो आप यहाँ पे सकते हैं कि हर नाम के आगे यहाँ पे मिस्टर लग चुका है। ऐसे दोस्तों मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे जो नाम टाइप किया हुआ है मुझे यहाँ पे फर्स्ट नेम अलग करना है और लास्ट नेम को अलग करना है। तो ऐसा करने के लिए अगर मैं यहाँ पे एक एक नाम टाइप करूँगा तो काफ़ी टाइम लगेगा। मैं आपको शॉर्टकट तरीका बताता हूँ। आपका जो यहाँ पे फर्स्ट नेम दिया हुआ है जैसे कि सुरेश दिया हुआ है, तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ सुरेश, ठीक है, और यहाँ पे इंटर कर दिया। तो फर्स्ट नाम यहाँ पे जो मैंने टाइप किया हुआ है इसे सेलेक्ट करके, और जैसे मैं कंट्रोल ई की प्रेस करूँगा तो आप यहाँ पे सकते हैं कि जितने भी यहाँ पे फर्स्ट नेम थे ये सभी एक बार में आ गए। यहाँ पे मैंने कोई भी फार्मूला यूज नहीं किया दोस्तों, फ्लैश फिल का यूज किया है जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल ई, और ये एक जादू की तरह काम करता है। ऐसे ही यहाँ पे इस नाम का जो लास्ट नेम दिया हुआ है कुमार, तो मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ कुमार, ठीक है, मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया, इंटर किया और इस नाम को सिलेक्ट करके मैंने कंट्रोल ई की प्रेस किया तो आप यहाँ पे सकते हैं कि लास्ट नेम जितने भी यहाँ पे दिए हुए थे सभी नाम यहाँ पे एक बार में ही आ गए।